Hello friends, welcome to English with JP sir और इस वीडियो में आप सीखेंगे often का meaning और उसका sentence में सही इस्तेमाल often सबसे बहले इसका आप meaning समझेए often का literal यानि शाब्दिक अर्थ होता है अक्सर या अक्सर क्या होता है? काफी बार जब भी कोई काम आप अक्सर करते हैं काफी बार करते हैं तो आप कहते हैं कि मैं ये काम often करता हूँ often यानि अक्सर, many times, frequently और इस वीडियो में आप इसके other variants भी पढ़ेंगे यानि quite often क्या होता है? very often कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं how often as often as ये भी आप इस वीडियो में सीखेंगे तो सबसे पहले ये समझे कि often किस तरह के sentences में use होता है तो आप समझ सकते हैं जब भी आपको अक्सर बोलना है तो उसको English में often लिखेंगे और ज़्यादा तर ये present simple में इस्तमाल होता है लेकिन कभी कभार past simple या इसमार वाजवर के साथ भी इसका इस्तमाल हम कर लेते हैं तो इसके कुछ examples देखते हैं और ये कुछ examples हैं तो पहला sentence जो है इसका हिंदी में होता है मैं अक्सर cp यानि cannot place जाता हूँ मैं अक्सर cp जाता हूँ I often go to cp तो आप समझ सकते हैं often का इस्तमाल subject के बाद होता है subject के बाद आप often का इस्तमाल करते हैं ठीक है second sentence देखो Amit often calls me Amit अक्सर मुझे call करता है तो Amit often calls me Sumit is often late to the class Sumit अक्सर class के लिए late हो जाता है Alright She often asks for help वो अक्सर मदद मांगती है तो she often asks for help Got it अब यह है quite often Quite often जो होता है वो often से भी ज्यादा यानि काफी बार कई बार Okay बहुत बार तो he watches movies quite often वो बहुत बार movies देखता है यह काफी ज़ादा movies देखता है ठीक है Quite frequently I visit temple quite often मैं बहुत ज़ादा बार temple जाता हूँ So I visit temple quite often Sita misses her bus quite often I mean अपनी bus miss करती है तो Sita misses her bus quite often तो जब भी कोई आप काफी बार करते हैं तो आप कहेंगे quite often और वो sentence की end में आता है इध्यान रखना Alright कुछ और sentences है देखो जब भी आप negative बोलेंगे यानि आप अगर ये बोलेंगे कि मैं ये काम ज़्यादतर नहीं करता हूँ या मैं ज़्यादतर cinema hall नहीं जाता हूँ ठीक है मतलब तो ये क्या होगा I don't go to cinema very often मतलब मैं ज़्यादा movies नहीं मैं cinema नहीं जाता हूँ जैसे मैं कुछ खास TV नहीं देखता हूँ मैं अक्सर TV नहीं देखता हूँ तो क्या होगा I don't watch TV very often ठीक है मैं ज़्यादा TV नहीं देखता हूँ या मैं ज़्यादा cinema नहीं जाता हूँ I don't go to cinema very often समझ गे ध्यान रखना don't आएगा last में very often लगा देंगे जैसे आप ये बोलोगे कि मैं junk food ज़्यादा नहीं खाता हूँ So I don't eat junk food very often Got it अच्छा अब how often जो होता है questions में अगर आपको ये पूछना है कि तुम ये काम कितनी बार करते हो तो उसको आप how often कहेंगे How often do you visit your hometown? So I visit my hometown once every month तो आप अपने hometown कितनी बार जाते हो मैं अपने hometown महिने में एक बार जाता हूँ हर महिने एक बार How often does Pooja call you? Pooja तुमें कितनी बार कॉल करती है तो she calls me everyday इसमें question mark गलत है question mark नहीं है तो ये answer है she calls me everyday How often are you late to the class? तुम अक्सर क्लास के लिए कितना लेट होते हो ये तुम क्लास के लिए कितनी बार लेट होते है तो ये है quite often यान ये में बहुत बार लेट हो जाता हूँ और राइट तो अब समझ आ गया How often कैसे यूज़ करते हैं तो how often means कितनी बार understand? अच्छा अब यहाँ पे देखो I visit temple as often as I can यानि जितना मुझसे हो सके उतनी बार में temple विज़िट करता हूँ I wash my hands as often as I can या जितनी बार ही मुझसे हो सके मैं अपने हाथ वाश करता हूँ He comes to my house as often as he can जितनी बार उससे हो सके वो मेरे घर आता है understand? तो इस तरह से हम इससे इस्तिमाल करते हैं तो I hope यह आपको अच्छा लगा होगा वीडियो and अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इससे share कीजिएगा अपने friends के साथ और चैनल को ज़रूर subscribe कीजिएगा and I will see you in the next वीडियो टिलन ठेक केर God bless you